आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, आज का जो हमारा क्वेश्चन है इसमें कहा है कि write one similarity between beryllium and aluminium. हमें बेरिलियम और एल्यूमिनियम के बीच में एक सिमिलैरिटी बतानी है। तो बेरिलियम और एल्यूमिनियम के बीच में क्या होता है, एक डायगोनल रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है। क्या मतलब है इसका कि कुछ ELEMENTS होते हैं या फिर कुछ सर्टेन पेयर्स ऑफ ELEMENTS होते हैं जो डायगोनली होते हैं और उनकी कुछ प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं आपकी सिमिलर। वो पीरियोडिक टेबल में क्या होते हैं, एक दूसरे के डायगोनल होते हैं और उनकी कुछ प्रॉपर्टीज़ जो होती हैं वो सिमिलर होती हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं, डायगोनल रिलेशनशिप बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ बेरिलियम की और एल्यूमिनियम की, तो इनकी क्या सिमिलैरिटी होती है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो बेरिलियम है जस्ट लाइक एल्यूमिनियम, वो क्या करता है, एक ऑक्साइड की एक फिल्म ऑफ ऑक्साइड अपने सरफेस पे फॉर्म कर लेता है। ठीक है, यानी कि बेरिलियम एंड एल्यूमिनियम दोनों ही हमारे क्या होते हैं, देखिए these are resistant to the action of acid, these are resistant to the action of acid. अब इसका क्या मतलब है, इसका ये मतलब है कि जो बेरिलियम है जस्ट लाइक एल्यूमिनियम, ये क्या करता है, एक प्रोटेक्टिव लेयर किसकी बना लेता है, ऑक्साइड की, अपने सरफेस पे एक प्रोटेक्टिव लेयर किसकी बनाता है, ऑक्साइड की। ठीक है, यानी कि इसके सरफेस पे एक लेयर होती है किसकी, ऑक्साइड की, जो इसे प्रिवेंट करता है फर्दर अटैक के लिए एसिड के साथ। अगर आप फिर एसिड का अटैक कराओ तो ये उसके साथ क्या होता है, अटैक नहीं करता। तो ये दोनों की सिमिलैरिटीज है, दोनों ही क्या करते हैं, एक protective layer of oxide form कर लेते हैं, जिसकी वजह से these are resistant to the action of acid. तो ये इनकी एक क्या है, सिमिलैरिटी। एंड ये किसकी वजह से होती है, क्योंकि इनके बीच में क्या होता है, डायगोनल रिलेशनशिप, यानी कि ये पीरियोडिक टेबल में एक दूसरे के डायगोनली होती है एंड कुछ पेयर्स होते हैं जो डायगनली, डायगनली होते हैं एक दूसरे के साथ पीरियोडिक टेबल में, तो वो क्या करते हैं, कुछ प्रॉपर्टी सिमिलर शो करते हैं। लाइक इनकी एक और सिमिलर प्रॉपर्टीज है कि इन दोनों मेटल्स की जो टेंडेंसी होती है कोवेलेंट कंपाउंड को फॉर्म करने की। ठीक है, लाइक अगर आप इनके क्लोराइड्स देखें BeCl2 और AlCl3, तो दोनों के कम-, जो हमारे क्लोराइड्स हैं वो क्या होते हैं, कोवेलेंट होते हैं। तो हमसे तो एक पूछा था तो ये है, बाकी एक और जो इसकी प्रॉपर्टीज होती है सिमिलर, ये वो यही होती है कि both have a tendency to form the covalent compound. ठीक है, ओके बच्चों, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।